तो मेरा नमस्कार। आज के वीडियो में हम बात करेंगे दूध में डिटर्जेंट की मिलावट की जांच किस प्रकार से करें। आजकल बाज़ार में हर तरफ मिलावट का दौर है, चाहे हम कितनी भी महंगी वस्तु ले लें, सब में किसी न किसी की मिलावट आती है। व्यापारी लोग अपने स्वास्थ्य एवं सेहत की चिंता नहीं करते, बल्कि वो खुद के मुनाफे की चिंता करते हैं, इसलिए हर चीज़ में मिलावट आती है, चाहे कितनी भी महंगी चीज़ आप ले लो। तो ये सीधा अपनी सेहत के साथ में खिलवाड़ है। तो इसी प्रकार दूध में भी कई प्रकार की मिलावट होती है। दूध में detergent, urea, caustic soda, paint आदि कई सारी चीज़ें मिलाई जाती है, जो सीधा अपनी सेहत से खिलवाड़ हो रहा है। हम दूध नहीं, सीधा जहर पी रहे हैं। ये अपने बच्चों को कुपोषित करता है और इससे कैंसर, लीवर फेल हो सकता है, कैंसर हो सकता है और महिलाओं में गर्भपात जैसी समस्याएं भी उत्पन्न हो सकती है। तो इस प्रकार का दूध हम नहीं पिएं जो ज़्यादा बेहतर है। चाहे आप पानी की मिलावट वाला दूध पीजिए, पर सिंथेटिक दूध आप मत पीजिए, यह आपकी सेहत से खिलवाड़ है, सीधा ये जहर है। तो आज के वीडियो में जांच करेंगे कि दूध में डिटर्जेंट की मिलावट की जांच हम किस प्रकार से करें। यदि दोस्तों आपने अभी तक हमारा चैनल Star Science सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो इसके लिए हम दूध का नमूना लेते हैं और उसमें ब्रोमोक्रिसोल पर्पल इसकी दो तीन बूंद डालते हैं। यदि ब्लू कॉम्प्लेक्स बनता है तो फिर हम कहेंगे कि इसमें डिटर्जेंट की मिलावट है, और यदि ब्लू कॉम्प्लेक्स नहीं बनता है तो इसमें डिटर्जेंट की मिलावट नहीं है। तो चलिए हम सीधा चलते हैं हमारी लैब के अंदर और वहाँ पे सीधा हम इसकी जांच करके आपको बताएंगे। तो दोस्तों हम आ गए हैं हमारी लैब के अंदर और यहाँ पे आज हम करके देखेंगे कि दूध में डिटर्जेंट की मिलावट की जांच कैसे करनी है। आजकल जो बाज़ार में दूध उपलब्ध होता है उसमें कई प्रकार की मिलावट होती है। उसमें यूरिया के साथ में डिटर्जेंट, कास्टिक सोडा, पेंट आदि कई प्रकार की मिलावट आती है। तो आप यदि दूध पीना है आपको तो अच्छी तरह से अच्छा दूध पिए, चाहे भले उसमें पानी की मिलावट हो, लेकिन आप कभी भी सिंथेटिक दूध नहीं पिए, क्योंकि उसमें दूध होता ही नहीं है, वो सारा सिंथेटिक material होता है। तो इस प्रकार का दूध आपको नहीं पीना है। तो आज हम जांच करके बताएंगे कि दूध में डिटर्जेंट की मिलावट है या नहीं है। तो ये दो टेस्ट ट्यूब मैंने यहाँ पे ले रखी है, अभी खाली है ये। और यहाँ पे मेरे पास है ब्रोमोक्रिसोल पर्पल सॉल्यूशन, ये आपको लेना है ब्रोमोक्रिसोल पर्पल सॉल्यूशन। इसकी दो से तीन बूंद हम दूध में डाल देंगे। दो दूध के नमूने हमारे पास में हैं, एक में डिटर्जेंट की मिलावट है और एक में नहीं है। तो हम जांच करेंगे कि कलर कैसा आता है। तो चलिए हम दूध को अब टेस्ट ट्यूब के अंदर थोड़ा-थोड़ा डाल लेते हैं। दो प्रकार के दूध के नमूने हैं, दूध को हम टेस्ट ट्यूब के अंदर डाल लेते हैं।
ये दूध इस टेस्ट ट्यूब के अंदर ले लिया है थोड़ा सा मात्रा में, और दूसरे बीकर से दूसरे टेस्ट ट्यूब के अंदर भी थोड़ा सा दूध हम ले लेते हैं। और अब देखिए अभी तक इनका रंग दोनों का सफ़ेद है, कोई प्रकार का परिवर्तन इनमें अभी नहीं है, दूध के जैसा ही इसका रंग है। अब इसमें थोड़ी सी मात्रा में ब्रोमोक्रिसोल पर्पल का सॉल्यूशन हम मिला देंगे। ये सॉल्यूशन है, इसको हम इसमें मिला देते हैं। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा इसमें दूध में ये विलयन मिलाते हैं, दोनों परखनली में दो दो तीन तीन बूंद इसमें मिला देते हैं। और मिलाने के बाद इनको हम अच्छी तरह से हिलाते हैं और फिर रंग में परिवर्तन होगा उसको हम देखेंगे कि रंग में परिवर्तन होता है या नहीं होता। तो इसका रंग थोड़ा नीला हो गया है, इसको देखिए, इसका रंग उतना नीला नहीं हुआ जितना पहली परखनली का हुआ है। अब यहाँ पर आप देखिए इस टेस्ट ट्यूब का रंग ज़्यादा नीला है और इसका हल्का सा नीला रंग है। यह आपको जब आप करके देखोगे तो और अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। मोबाइल की लाइट की वजह से शायद थोड़ा सा कलर इसमें सही दिख नहीं रहा, बाकी इसका रंग काफ़ी गहरा है, काफ़ी ज़्यादा रंग नीला है इसका और इसका हल्का सा नीला रंग है। तो जिसका रंग नीला हो जाता है उसमें डिटर्जेंट की मिलावट है और जिसका हल्का सा नीला रहता है उसमें डिटर्जेंट की मिलावट नहीं है। तो इस प्रकार से दूध में डिटर्जेंट की मिलावट की जांच हम कर सकते हैं। ये देखिए इस टेस्ट ट्यूब के अंदर ये रंग काफ़ी नीला आपको दिखाई देगा। देखिए इसमें डिटर्जेंट की मिलावट है तो रंग इसका नीला आता है। अब दूसरी टेस्ट ट्यूब भी आप देखिए, इसका रंग उतना नीला नहीं है, हल्का सा नीला रंग है, तो इसमें डिटर्जेंट की मिलावट नहीं है, ये दूध सही था। दोस्तों मैंने पहले भी कहा था कि भारत में जितना दूध पैदा होता है उससे कहीं ज़्यादा, कई गुना खपत होती है। तो इतना दूध आता कहाँ से है? ये तो सिर्फ दूध की बात है। इसके अलावा भी हम इसमें पनीर और अन्य दूध उत्पाद जोड़ दें तो यह आंकड़ा बहुत ही डरावना हो जाता है। तो सारा का सारा केमिकल्स के द्वारा बनाया गया दूध होता है जो हमारी सेहत के लिए सीधा हानिकारक होता है, जहर होता है। तो इस दूध के बजाय हम गाँव से दूध जो आता है उसको पी सकते हैं, उसमें केवल पानी की ही मिलावट होती है। इसमें तो सभी चीज़ों की मिलावट होती है, यानी दूध होता ही नहीं है। दोस्तों यदि आप लैब के अंदर ये टेस्ट करना चाहते हो तो आप दो बीकर में दूध लीजिए और एक बीकर में थोड़ा सा आप डिटर्जेंट मिला दीजिए। जैसे कपड़े धोने का जो सोडा आता है उसको हम सर्फ भी बोलते हैं, उसकी थोड़ी सी मात्रा उसमें मिला दीजिए। जैसे घड़ी डिटर्जेंट उसको मिला दीजिए और, और एक में मिलावट मत करिए। तो दोनों बीकर में अलग अलग सैंपल हो जाएंगे, तो उनको अलग अलग टेस्ट ट्यूब के अंदर हम लेंगे और उसमें ब्रोमोक्रिसोल पर्पल का विलयन मिलाएंगे, जिसमें इस प्रकार का नीला रंग आता है, उसमें detergent की मिलावट है और जिसमें नीला रंग नहीं आता है उसमें detergent की मिलावट नहीं है। तो इस प्रकार से लैब में आप ये टेस्ट कर सकते हो, अपने बच्चों को दिखा सकते हो। और कक्षा बारहवीं की कृषि रसायन विज्ञान में इसका एक प्रैक्टिकल भी है, तो उन बच्चों तक आप इस वीडियो को ज़रूर पहुंचाइए, उनके लिए ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होगा। धन्यवाद।